हेलो एवरीवन, आज हमने लास्ट वीडियोस में लगभग cardiac heart failure, congestive heart failure ख़त्म कर लिया था। आज नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं डिसलिपिडेमिक्स। इसी को कुछ लोग हाइपोलिपिडेमिक्स भी कहते हैं, दोनों टर्म यूज़ होते हैं। मोर करेक्ट वर्ड है डिसलिपिडेमिक्स, ठीक है। तो इसको पढ़ने इसको पढ़ने के लिए हमको पहले समझना हो, हो समझना पड़ेगा कि जो लिपिड है, डिसलिपिडेमिक्स है ना, लिपिड, इस लिपिड की नॉर्मल मेटाबॉलिज्म क्या है। लिपिड क्या होता है कि आसान भाषा में जो तुमने कुछ भी तला हुआ खाना खाया हो तो उसमें क्या होता है, फैट होता है। अब वो फैट इंटेस्टीन में जाएगा, वहाँ से उसका क्या क्या होगा, कैसे कैसे होगा, उसको समझने के लिए पहले हम उसकी नॉर्मल फिजियोलॉजी समझेंगे, फिर समझेंगे वहाँ पे क्या क्या ड्रग एक्ट करेगी, फिर उसके कुछ जो सेलेक्टेड क्लास हैं उसको समझा जाएगा, ठीक है। तो पहले हम शुरू कर लेते हैं क्या, फिजियोलॉजी, ठीक। तो फिजियोलॉजी में सबसे पहले हम बात करते हैं गट की, क्योंकि भाई फैट सबसे अच्छा बड़ा सोर्स है फैट का, वो है तो तुम्हारा खाना, फूड। फूड में तुम ऑयल यूज़ करोगे, घी यूज़ करोगे, तो उन सबसे क्या आता है तुम्हारे इंटेस्टीन में। ये है इंटेस्टीन, ये है इंटेस्टाइन। इस इंटेस्टाइन में क्या आ रहा है, इसमें आ रहा है फूड, ठीक है, फूड आ रहा है। फूड में क्या होगा, फूड में होगा लिपिड। लिपिड मतलब फूड में हो सकता है लिपिड मतलब कोलेस्ट्रॉल होगा, सी से मैं बना रहा हूँ कोलेस्ट्रॉल, और क्या हो सकता है, ट्राइग्लिसराइड हो सकता है, ठीक। अब जो ये चीज़ बनी तब कोलेस्ट्रॉल को हमें क्या करना है, सबसे पहले देखो हमने पढ़ा है इलेवन से ही कि जो लिपिड है वो एब्जॉर्ब होता है काइलोमाइक्रोन के फॉर्म में, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसे इकट्ठा करना है एक काइलोमाइक्रोन के अंदर। तो ये क्या करेंगे कि यहाँ पे इसके अलग अलग रिसेप्टर्स होते हैं, उसको समझो। सबसे पहले यहाँ पे होता है एक रिसेप्टर, ये, ठीक है, इसका नाम होता है Niemann Pick one like one receptor, N P C one L one, full form Niemann Pick one like one receptor, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इस कोलेस्ट्रॉल को एब्जॉर्ब करा लेगा किसमें, एंटेरोसाइट में। एंटेरोसाइट मतलब जो इसकी एपिथेलियल लेयर है लीवर की, ठीक, उसमें ही ले जाएगा किसको, कोलेस्ट्रॉल को ले गया। अब जब ये कोलेस्ट्रॉल को लेगा तो ये क्या करेगा, यहाँ पे इस कोलेस्ट्रॉल को सबसे पहला काम है, इसमें हमें एक ईस्टर बॉन्ड जोड़ना है। क्या जोड़ना है, ईस्टर बॉन्ड। इसका फ़ायदा क्या होता है, इसका फ़ायदा है कि इससे क्या कोलेस्ट्रॉल स्टेबलाइज हो जाएगा, मतलब आसानी से इसको आप लेके जाओगे। ऐसा समझो जैसे आ, कोई भी हमें सामान कहीं भेजना होता है, हम उसकी पैकिंग करते हैं, तो यहाँ पे ईस्टर क्या कर रहा है, इस कोलेस्ट्रॉल की पैकिंग कर रहा है काइलोमाइक्रोन के अंदर, ताकि उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जा सके। ईस्टर क्या है, एक टाइप की पैकिंग। तो पैकिंग करने के लिए यहाँ कोई एंजाइम यूज़ होगा, तो यहाँ पे हम यूज़ करते हैं एक एंजाइम जिसका नाम होता है ए कैट, ए कैट, ठीक है। इसमें क्या है, एक second, L CAT, L L CAT, L CAT मतलब lecithin cholesterol, lecithin cholesterol acyl transferase, acyl transferase. तो उसने क्या किया, ट्राइग्लिसराइड कोलेस्ट्रॉल को किस में कर दिया कन्वर्ट, कोलेस्ट्रॉल ईस्टर में। अब क्या है दूसरी चीज़, ट्राइग्लिसराइड। ट्राइग्लिसराइड भी क्या होगा, ट्राइग्लिसराइड भी यहाँ से हम इसको एब्जॉर्ब करवा लेंगे। अब ये दोनों किस फॉर्म में कन्वर्ट होंगे, धीरे धीरे ये कन्वर्ट हो जाएगा एक इस ड्रॉपलेट के फॉर्म में। इस ड्रॉपलेट को क्या कहेंगे हम, इस ड्रॉपलेट को कहेंगे काइलोमाइक्रॉन, ठीक है, काइलोमाइक्रॉन। तो इतना समझ में आया, कोलेस्ट्रॉल लाए, कोलेस्ट्रॉल को ईस्टर में कन्वर्ट किया, ट्राइग्लिसराइड आए, इन दोनों को एक ड्रॉपलेट के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया काइलोमाइक्रॉन। अब ये काइलोमाइक्रॉन कहाँ जाएगा, ये जाता है तुम्हारे, तुम्हें बताओ जो भी इंटेस्टीन में खाना है वो सबसे पहले कहाँ जाएगा, वेन्स में जाता है। वो वेन क्या करती है, एंटेरोहेपेटिक सर्कुलेशन के थ्रू लीवर में पहुंचाती है। तो यहाँ पे क्या होगा, काइलोमाइक्रॉन किस में आ जाएगा, काइलोमाइक्रॉन आ जाएगा तुम्हारे वेन्स, ठीक। तो ये हो गया फर्स्ट पॉइंट, लीवर में क्या, सॉरी इंटेस्टीन में क्या हो रहा है। अब अगला समझते हैं एडिपोसाइट्स में क्या हो रहा है। एडिपोसाइट्स क्या होते हैं, जब फैट फैट सेल्स, जहाँ पे फैट का स्टोरेज होता है, क्या एडिपोसाइट्स, तो एडिपोसाइट्स में क्या होगा, एडिपोसाइट्स में भी देखो अब जैसे हम क्या एक्सरसाइज करते हैं तो एडिपोसाइट्स का फैट लॉस हो जाता है, और नहीं करते हैं तो वहाँ पे कलेक्ट होता है, जिसकी वजह से इंसान मोटा होने लगता है। तो एडिपोसाइट में यानी कोई एंजाइम होगा जो फैट को तोड़ सकता है, उस एंजाइम का क्या नाम होगा, उस एंजाइम का नाम होगा लाइपेस। कौन सा lipase? Hormone sensitive lipase, hormone sensitive lipase, ठीक, हार्मोन सेंसिटिव लाइपेस। अब ये हार्मोन सेंसिटिव लाइपेस क्या करेगा, ये करता है दो काम। एक तो पहला काम करेगा ये ट्राइग्लिसराइड को ये ब्रेक करेगा। अब ट्राइग्लिसराइड हमें पता है किसका बनता है, उसमें होता है ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल और उससे अटैच होते हैं तीन फैटी एसिड चेन। तो अगर इसको ब्रेक कर देंगे तो क्या मिलेगा हमें, एक मिलेगा ग्लिसरॉल, दूसरा मिलेगा फैटी एसिड, ठीक। अब ये जो फैटी एसिड है ये क्या होगा, ठीक है, हाँ इतना हो गया। तो ग्लिसरॉल कहाँ चला जाएगा, ये further fatty acid production, energy production है ना, मतलब क्रब साइकिल कहीं भी जा सकता है, तो ये अलग अलग जगह पे यूज़ हो जाएगा। अब फैटी एसिड देखो क्या होगा, ये क्या होगा, ये तुम्हारे या तो आर्टरी में चला जाए, ठीक है, इस आर्टरी में जा सकता है, इस वेन में जा सकता है, और कहाँ जा सकता है, ये तुम्हारे लीवर में जा सकता है, है ना, जहाँ जहाँ पे इसका इस्तेमाल है वहाँ पे ये जा सकता है, है ना। तो अगर ये फैटी एसिड ब्लड में बढ़ेगा तो कुछ ना कुछ चेंजेस आएंगे लिपिड के रेशियो में। लीवर में जाएगा तो लीवर में फैटी एसिड और लिपिड बना सकता है, तो उसको समझेंगे कैसे बना रहा है, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट क्या था, एडिपोसाइट, ठीक। और थर्ड पॉइंट यहाँ पे लिखेंगे लीवर का, ठीक ना, ठीक, ये लीवर है, ठीक, लीवर, ठीक है। अब लीवर में क्या होगा, देखो पहला क्या है, ये फैटी एसिड आ रहा है, ठीक है, सॉरी ब्लैक से, ये फैटी एसिड आ रहा है, ठीक। और क्या आ रहा है, और तुम्हारा जो है यहाँ पे एक ना देखो इसमें क्या होता है, जैसे इसमें फैट लीवर में क्या होगा, कुछ हिपैटोसाइट्स होते हैं ना, लीवर सेल्स होंगे। लीवर सेल्स में क्या होगा, लीवर सेल में होता है तुम्हारा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जहाँ पे क्या होता है फैट का सिंथेसिस होता है। तो अभी क्या करेंगे कि हम सबसे पहले यहाँ पे ना एक ट्रांसपोर्टर होता है जिसका नाम है, ऐसे बना दो, ये ये ट्रांसपोर्टर है, इसका नाम होता है एमटीपी, ठीक है। एमटीपी का मतलब microsomal triglyceride transporter of protein, ठीक, एमटीपी, ठीक है, माइक्रोसोमल टीजी ट्राइग्लिसराइड, टीजी मतलब ट्राइग्लिसराइड ट्रांसपोर्टर, ट्रांसपोर्टर और प्रोटीन है, ये है एंजाइम है। ये क्या करेगा, जो भी ब्लड से जो भी ट्राइग्लिसराइड आ रहा होगा टीजी, इस टीजी को यहाँ पे है ये, ये है तुम्हारा क्या, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। हमने पढ़ा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम लिपिड सिंथेसिस होता है। तो सबसे पहले क्या होगा, टीजी का आज कहाँ जाएगा, इसमें जाएगा, ठीक, और फैटी एसिड इसमें जाएगा, है ना। दोनों से क्या बनना, एंड प्रोडक्ट क्या बनेगा, देखो ये क्या करेगा, ट्राइग्लिसराइड, पहले तो फैटी एसिड अगर आ रहा है तो उसको किस में कन्वर्ट कर देगा, ग्लिसरॉल के साथ जोड़ के ट्राइग्लिसराइड में, और ट्राइग्लिसराइड आ रहा है, जब इसमें ट्राइग्लिसराइड कलेक्ट होने लगेगा तो क्या करेगा, इस ट्राइग्लिसराइड को जोड़ देगा किसके साथ, लाइपो प्रोटीन, ठीक है। इसको थोड़ा बड़ा बना देता हूँ, ठीक है, ठीक है। तो किसके साथ जोड़ देगा, लाइपोप्रोटीन, ठीक। तो ये लाइपोप्रोटीन के साथ जब जोड़ देगा, ये जोड़ दिया, ठीक है, ये बन गया। इसी को क्या कहेंगे, इसी को कहते हैं हम वी एल डी एल, ठीक। अब ये वी एल डी एल जो बना है, वी एल डी एल क्या है, यहाँ पे ट्रांसपोर्टर होगा। अब इस ट्रांसपोर्टर के थ्रू ये वी एल डी एल कहाँ आएगा, बाहर, किसमें, ब्लड में, ठीक। वी एल डी एल आया। अब ये जो वी एल डी एल, अब देखो क्या क्या है हमारे ब्लड में, काइलोमाइक्रोन है, फैटी एसिड है, वी एल डी एल है, ठीक है, इतनी चीज़ें हैं, ठीक है। और एक, एक ट्रेंड याद रखना, इस वी एल डी एल में कुछ अगर मैं चेंजेस कर दूं तो इसी वी एल डी एल से बन सकता है I D L. V L D L समझ रहे हो full form, very low density lipoprotein. I D L है इंटरमीडिएट डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, और इससे बन रहा है, इससे बन सकता है L D L, low density lipoprotein. ये ट्रेंड होता है फॉर्मेशन का। तो अब ये कैसे बनता है उसके लिए हमको पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पे इतने पार्ट में मैं समझाऊंगा एक कि कैपिलरीज में क्या होता है, ठीक है।
ठीक है, फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया और लास्ट में फोर्थ पॉइंट। अच्छा, काइलोमाइक्रोन आ रहा है, वी एल डी एल आ रहा है, ठीक। अब ये जो काइलोमाइक्रोन और वी एल डी एल ये क्या करेंगे, ये पहले तो क्या है आर्टरीज में जाएंगे या वेन्स में जाएंगे। आर्टरी से किस में जाएंगे, स्मॉल आर्टरी, स्मॉल आर्टरी से आर्टीरियोल, आर्टीरियोल से जब कैपिलरीज में जाएंगे तो कैपिलरीज का साइज़ कैसा है, छोटा। तो वहाँ पे क्या होगा कि ये जो काइलोमाइक्रोन और ये, ये क्या करेंगे, इसमें स्टक हो जाएंगे, अटक जाएंगे। और जब यहाँ अटक गए, मान एग्जांपल ले रहे हैं हम काइलोमाइक्रोन का, ठीक है, ये काइलोमाइक्रोन है, तो यहाँ पे क्या है, ये, ये है तुम्हारा कैपिलरी का एंडोथीलियल सेल। इस एंडोथीलियल सेल में होता है तुम्हारा कौन सा एंजाइम, ये है मान लो एंजाइम। इस एंजाइम का नाम क्या होता है, इसका नाम होता है लाइपोप्रोटीन लाइपेस, शॉर्ट फॉर्म में L P L, lipoprotein lipase. ये क्या करेगा, काइलोमाइक्रोन के अंदर क्या है, ट्राइग्लिसराइड। ये ट्राइग्लिसराइड को इसी हार्मोन सेंसिटिव लाइपेस की तरह किस में तोड़ेगा, ग्लिसरॉल और फैटी एसिड में। तो क्या हो रहा है इसके अंदर, इसके अंदर दो चीज़ है, क्या है, टीजी है और कोलेस्ट्रॉल है। तो ये क्या करेगा, ये इस टीजी को किस हिस्से में तोड़ेगा, एक तो तोड़ेगा ग्लिसरॉल में और किस में तोड़ेगा, फ्री फैटी एसिड। अभी जो फ्री फैटी एसिड ये क्या करने लगेगा, ये यहाँ पे आके एंडोथीलियल सेल्स में डिपॉजिट होने लगेगा। जब ये डिपॉजिट होने लगेगा तो इसके अंदर क्या है, इस ट्राइग्लिसराइड की मात्रा कम होने लगेगी, और जब ये कम होने लगी तो अब क्या बचेगा इसमें, सिर्फ कोलेस्ट्रॉल, प्योर कोलेस्ट्रॉल। तो इसका ये ऐसे ही काम होगा किसमें, वी एल डी एल में। वी एल डी एल में क्या होता है, ट्राइग्लिसराइड है, कोलेस्ट्रॉल है, तो यहाँ पे क्या होगा, ट्राइग्लिसराइड कम होने लगेगा, और जब कम होने लगेगा तो इसके उसकी वजह से क्या सिर्फ कोलेस्ट्रॉल बचेगा, यानी वी एल डी एल से क्या बन रहा है यहाँ पे, एल डी एल, क्योंकि एल डी एल में क्या होता है, एल डी एल में सिर्फ कोलेस्ट्रॉल होता है, ठीक है, और एपोप्रोटीन तो होते हैं, एपो बी हंड्रेड कहते हैं इसको, ठीक है। और L D L, V L D L में क्या होता है, इसमें ट्राइग्लिसराइड भी होता है, ठीक है ना, और क्या होता है, फैटी एसिड भी थोड़ा सा होता है और कोलेस्ट्रॉल भी होता है, ठीक। ये, ये पूरा बायोकेमिस्ट्री का पार्ट है कि इसमें क्या क्या होता है, लेकिन तुमको अगर ये ट्रेंड पता है, अब इसमें से जैसे मैंने ट्राइग्लिसराइड हटा दिया, फैटी एसिड हटा दिया, तो उससे क्या बन गया फिर, कोलेस्ट्रॉल, ये एल डी एल बन गया। तो यहाँ पे क्या होगा कि इस, इस प्रक्रिया की वजह से सबसे पहले क्या होगा, यहाँ पे दो चीज़ होगी, इससे क्या होगा, सबसे पहले काइलोमाइक्रोन क्या हो जाएगा, काइलोमाइक्रोन की मात्रा कम होने लगेगी क्योंकि ट्राइग्लिसराइड टूट रहा है, और वी एल डी एल भी कम होने लगेगा और ट्राइग्लिसराइड भी कम होने लगेगा क्योंकि उसका ब्रेकडाउन हो रहा है। ठीक, वहीं पे बढ़ क्या रहा है, बढ़ रहा है क्या, एल डी एल, I D L भी बढ़ेगा, है ना, I D L बढ़ेगा और क्या बढ़ेगा, एल डी एल। ठीक, तो ये हो गया इसमें। चौथा कहाँ पे मैंने समझाया, कैपिलरी में। ठीक है, अब इतना जो बताया है ये है तुम्हारी नॉर्मल फिजियोलॉजी लिपिड की, कि कहाँ पे क्या क्या इस लिपिड के साथ हो रहा है। ठीक है, इतना होने के बाद हम ये पढ़ लेंगे अब इसमें कि कहाँ पे कौन सा ड्रग एक्ट करेगा, ठीक ना, और उससे फिर हमको समझ में आ जाएगा कि कैसे क्या हो रहा है। ठीक है, पहले मैं इतने पे बता देता हूँ क्या क्या ड्रग एक्ट करेंगे, उसके बाद एक स्पेशल होता है स्टैटिन का, कोलेस्ट्रॉल बायोसिंथेसिस, वो बता दूंगा। ठीक, तो सबसे पहले यहाँ पे एक एक ड्रग करके समझते हैं। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था, यहाँ पे कोलेस्ट्रॉल आ रहा है किसके through, Niemann Pick one like one receptor के थ्रू। तो इसको इनिबिट करता है तुम्हारा ड्रग, इसका नाम है एजेटिमाइब। एजेटिमाइब, सोचो इसको इनिबिट कर देगा तो कोलेस्ट्रॉल ब्लड में जाएगा ही नहीं, तो लेवल कम हो जाएगा। अब अगला है तुम्हारा ये एल कैट। एल कैट को इनिबिट करता है कौन सा ड्रग, एवासिमाइब। ठीक, खुद सोचो अगर कोलेस्ट्रॉल को कोलेस्ट्रॉल ईस्टर में कन्वर्ट नहीं करेगा, मतलब मैंने क्या बताया था, कोलेस्ट्रॉल को कोलेस्ट्रॉल में ईस्टर कन्वर्ट करने का कारण है कि कोलेस्ट्रॉल ईस्टर आसानी से ट्रैवल कर सकता है। मतलब हम क्या कर रहे हैं, कोलेस्ट्रॉल की पैकेजिंग कर रहे हैं, तो अगर पैकेजिंग नहीं होगी तो ट्रैवल नहीं होगा, यानी ब्लड लेवल कोलेस्ट्रॉल का कम हो जाएगा। एक तरीका ही है। दूसरा है हार्मोन सेंसिटिव लाइपेज। ठीक है, यहाँ पे ये दो ड्रग हैं। ठीक, एक और है यहाँ पे। अच्छा, तुमको याद होगा कि यहाँ पे जो गॉल ब्लैडर होता है, गॉल ब्लैडर क्या रिलीज़ करता है, बाइल। ठीक है, क्या, बाइल एसिड है ना, बाइल एसिड। तो इस बाइल एसिड हम क्या करते हैं, एक, एक यहाँ पे ड्रग देते हैं जिसको कहते हैं resins, bile acid binding resins. ये रेजिन इसके साथ बाइंड कर लेता है। ठीक है, तो एक ये ड्रग है, इसका मैकेनिज्म पढ़ेंगे इसकी क्लास में। ठीक, लेकिन हाँ यहाँ पे बाइंड करता है। इतने हो गए, ये तीन ड्रग यहाँ पे मेन है। क्या क्या है, रेजिन, एजिटिमाइब, एवेसिमाइब। ठीक, अब हार्मोन सेंसिटिव लाइपेज, इसको इनिबिट करता है तुम्हारा नियासिन।
ठीक, नियासिन हो गया। और आ जाओ, अब नियासिन कर दिया, अभी देखो नियासिन इसको इनिबिट करेगा जिसकी वजह से फैटी एसिड कम होगा। ट्रेंड देखो, फैटी एसिड कम होगा उसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पे ट्राइग्लिसराइड का फॉर्मेशन कम होगा, ट्राइग्लिसराइड का फॉर्मेशन कम होगा तो उसकी वजह से वी एल डी एल कम होगा, वी एल डी एल कम होगा उसकी वजह से I D L come, I D L कम तो एल डी एल कम। तो देखो नियासिन कितना इंपॉर्टेंट है, फैटी एसिड से ले के सारा कम कर रहा है। और इसका प्लस पॉइंट क्या है, ये ये एच डी एल को इंक्रीज़ कर देता है, ठीक। अच्छा, फिर अगला है तुम्हारा ये एम टी पी, ठीक है। एम टी पी को इनिबिट करता है ड्रग जिसका नाम है लोमिटापाइड, लोमिटापाइड। और ये हो गया वी एल डी एल। वी एल डी एल को रिलीज जो कर रहे हैं यहाँ पे यूज़ करते हैं ड्रग जिसका नाम है आइकोसापेंट, ठीक है, आइकोसापेंट, हाँ आइकोसा, आइकोसापेंट, ठीक है ना। वी एल डी एल निकल ही नहीं रहा ब्लड में, वी एल डी एल का लेवल कम, इसको कर रहे हैं ताकि ट्राइग्लिसराइड जाए ना, ट्राइग्लिसराइड नहीं जाएगा वी एल डी नहीं बनेगा, वी एल डी नहीं तो I D L नहीं, I D L नहीं तो एल डी एल नहीं, ठीक। अच्छा, ये लाइपोप्रोटीन, ठीक है, इसमें क्या क्या ड्रग हो गया, लोमिटापाइड, आइकोसापेंट, ठीक, और एक आधा कोई है नहीं, बस इतना ही है। और उसके बाद ये hormone sensitive lipase, hormone sensitive lipase को इनिबिट करता है तुम्हारा ड्रग कौन से, जिसको कहते हैं हम फाइब्रेट्स, फाइब्रेट्स। तो अब सोचो अगर फाइब्रेट इसको इनिबिट कर देगा तो, फाइब्रेट कर देगा तो एल डी एल और I D L ये क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, है ना। लेकिन साइड इफेक्ट है कि वी एल डी एल बढ़ सकता है, ठीक। तो इतने ड्रग हो गए इन चारों में, ठीक। इसके बाद एक छोटा सा हिस्सा है वो पढ़ेंगे हम बायोकोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस जो कि हो रहा है तुम्हारे लीवर में। उसके बाद तुम्हारी पूरी फिजियोलॉजी लिपिड मेटाबॉलिज्म की ख़त्म, और उसके बाद सिर्फ ड्रग्स के टाइप्स पढ़ेंगे, ठीक। अच्छा, मिटा दे रहा हूँ, ठीक। अब इसके बाद अपने को क्या पढ़ना है, इसके बाद हमें पढ़ना है लिपिड का सिंथेसिस, ठीक है। तो पहले क्या लिपिड का ज़्यादातर सिंथेसिस कहाँ पे होता है, लिपिड का ज़्यादातर सिंथेसिस होता है तुम्हारे कहाँ पे, लीवर। लीवर में भी कहाँ, हिपैटोसाइट ठीक है, मान लो ये है हिपैटोसाइट। हिपैटोसाइट में क्या होता है, देखो सबसे पहले हमें चाहिए होता है यहाँ पे सबसे मेन एंजाइम है वो है, नहीं मतलब एसिटाइल कोएंजाइम ए, ये होता है प्रीकर्सर कोएंजाइम ए, ठीक, acetyl coenzyme A. Acetyl coenzyme A को हम क्या करते हैं, स्लोली इसको कन्वर्ट करते हैं H M G coenzyme A में, ठीक है। पहले क्या होता है, एसिटाइल से बनता है aceto acetyl coenzyme A, aceto acetyl coenzyme से ए से बनता है H M G coenzyme A. H M G coenzyme A पे एक ड्रग का मतलब एंजाइम काम करता है जिसको कहते हैं H M G coenzyme A reductase, ठीक है। यहाँ पे काम करता है H M G coenzyme A synthase, यहाँ पर कर रहा है रिडक्टेस। इसके बाद धीरे धीरे क्या बनता है, बहुत कुछ बनता है, मेवेलोनेट बनता है, स्क्वेलिन बनता है, और एंड में जाके क्या बन जाएगा, कोलेस्टेरॉल। एक तो तरीका ये है हिपैटोसाइट में बनाने का। हाँ, और एक चीज़ और, एसिटाइल कोएंजाइम ए को हम सिट्रेट से भी बना सकते हैं। सिट्रेट, सिट्रेट को, सिट्रेट को तोड़ेंगे उससे बनेगा एसिटाइल कोएंजाइम। तो यहाँ पे ड्रग कौन सा, एंजाइम कौन सा यूज़ करेंगे, सिट्रेट तोड़ रहे हैं तो सिट्रेट लाइएस, ठीक। अच्छा, एक तरीका ये है। दूसरा तरीका है, हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर ये बढ़ा देंगे। ये क्या है, ये है एलडीएल रिसेप्टर, ठीक। अगर एलडीएल रिसेप्टर, ठीक, एलडीएल रिसेप्टर एक तरीका है, एलडीएल रिसेप्टर पे कौन आके बाइंड करेगा, एलडीएल। अब क्या होगा, जैसे ही एलडीएल इस पर आके बाइंड किया, ये क्या होगा, पूरा रिसेप्टर एंडोसाइटोस हो जाता है, ठीक है। अब जैसे ही एंडोसाइटोस हुआ तो क्या है, इस एलडीएल से क्या इस एलडीएल का ब्रेकडाउन होगा। और हमने पढ़ा था एलडीएल के अंदर क्या होता है, एक तो होता है ये एपोबी हंड्रेड और क्या होता है अंदर, कोलेस्टेरॉल। तो इससे हम क्या बना रहे हैं, कोलेस्ट्रॉल। तो इस कोलेस्ट्रॉल का फ़ायदा क्या है, क्या होता है, ये कोलेस्ट्रॉल हमारे बहुत सारी चीज़ें बनाने काम आता है। जैसे क्या बनाता है, विटामिन डी और स्टेरॉइड्स और बाइल एसिड्स, ठीक है, ये सब इससे प्रोड्यूस होता है, ठीक। अब मान लो किसी की इसकी समस्या है ना एलडीएल की, तो यहाँ पे देखो क्या क्या ड्रग काम कर रहे हैं, बस उनका नाम समझ लो। दो ड्रग हैं मेनली, दो तीन ड्रग्स। एक है सबसे पहले यहाँ पे सबसे फेमस ड्रग, जिसे ड्रग ऑफ चॉइस भी कहते हैं, कौन सा, statin, drug of choice in lowering the lipids. दूसरा होता है ये नया ड्रग है जो अभी इस पे बना इनहिबिट करने वाला, जिसको कहते हैं बैम्पेडोइक एसिड, बैम्पेडोइक एसिड।
ठीक है, ये हो गया। और बस ये दो यहाँ पे मेन ड्रग थे तुम्हारे। और कुछ ड्रग हैं यहाँ पे भी काम कर सकते हैं एलडीएल रिसेप्टर पे, और वो रिसेप्टर वो सारे क्या हैं, यही ड्रग है, इनडायरेक्टली काम करते हैं ना, जैसे लोमिटाबाइड है, फाइब्रेट है, आइकोसापेंट है। एक और है जिसको इनहिबिट कर सकता है, उसका नाम है C P S K nine inhibitor. क्या है सी, ठीक है ना, ये नाम है क्या, हाँ। इसमें क्या है ना, दो ड्रग होते हैं, वैसे इतना भी इम्पोर्टेंट नहीं है, इसको जब क्लास आएगी ना तो वहीं पे इसको पढ़ लेंगे, ठीक है ना। मेन ये, ये जो जो ड्रग हैं वो सारे इसमें बता दिए। तो यहाँ पे इस पॉइंट पे ख़त्म होती है तुम्हारी पूरी लिपिड मेटाबॉलिज्म। अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, जो जो ड्रग हैं उसके क्लास हैं वो सारे पढ़ लेंगे, ठीक है। सो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, ख़राब लगे तो कमेंट करें। Thank you very much.